आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक आयुर्वेदिक क्रीम के बारे में, वो है Shatdhautaghruthammointment। Shatdhautaghruthammointment क्या है, इसके मेन बेनिफिट क्या-क्या हैं, या फिर हम बोल सकते हैं डॉक्टर आपको कौन-कौन सी कंडीशन में ये इस ऑइंटमेंट को जनरली प्रिस्क्राइब करते हैं, ये क्रीम कैसे बनता है, इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे इसको यूज़ नहीं करना और किन लोगों को ये नहीं लगाना है, और कौन-कौन से ब्रांड में ये क्रीम अच्छा मिलता है, इसका मूल्य कितना है और कहाँ से आप इसको ले सकते हैं, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए। तो आइए बात करते हैं Shatdhautaghruthammointment क्या है। शटा मीन्स क्या होता है, 100 बार। धौता मीन्स क्या होता है, धोना, वॉशिंग करना, धोना। तो 100 बार क्या होता है, जो गाय का जो घी होता है उसको धोकर इस ऑइंटमेंट को बनाया जाता है। तो ये एक आयुर्वेदिक क्रीम है। कहाँ यूज़ होता है, अगर आपको कोई आग से कहीं जल गए हैं या फिर आपको कोई घाव हो गया है या फिर आपको कोई त्वचा रोग है, तो वहाँ पे जनरली इस क्रीम को उपयोग किया जाता है। अब हम बात करेंगे डॉक्टर जनरली आपको कौन-कौन से डिजीज़ में इस क्रीम को लिख के देते हैं। तो ये क्रीम देखिए जनरली बाहर लगाते हैं, एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए है, और इसको जो पित्ता और वाता से होने वाले जो स्किन डिसऑर्डर्स रहते हैं उसी में जनरली इस क्रीम को लिखा जाता है। जैसे कि पहला है सनबर्न, मतलब बहुत सूरज में आप निकलते हैं उसकी वजह से, सूरज में निकलने की वजह से आपकी जो त्वचा है जल जाती है, तो वहाँ पर इस क्रीम को दिया जाता है। या फिर गर्म पानी से या फिर गर्म किसी पदार्थ की वजह से आपका त्वचा जल जाता है, उस कंडीशन में आप इसको लगा सकते हैं। या फिर आपका स्किन जो है बहुत सूखा सूखा ड्राई रहता है, तो आप इसको मॉइस्चराइज़र की तरह यूज़ कर सकते हैं। या फिर आपके त्वचा में जो है रैशेस पड़ते हैं, वहाँ आप इसको यूज़ करते हैं। या फिर आपका जो होठ है, हाथ है, पाँव है, एड़ियाँ फट जाती हैं, वहाँ पे इस क्रीम को जनरली प्रिस्क्राइब किया जाता है। या फिर जो डायबिटिक पेशेंट्स रहते हैं जिनको प्रॉब्लम रहती है, हमारे हाथ जलते हैं, पाँव जलते हैं, तो उस कंडीशन में इस क्रीम को दिया जाता है। या फिर आपको ड्राई एक्जिमा है तो वहाँ इसको दिया जाता है। या फिर आप कहीं गिर गए हैं, आपको फ्रेश घाव हुआ है, वहाँ पे इस क्रीम को दिया जाता है। या फिर बच्चे जो रहते हैं, छोटे-छोटे शिशु जो रहते हैं, उनको डायपर की जगह पे जो रैशेस होते हैं, नैपकिन रैशेस जिसको बोलते हैं, तो वहाँ पे भी आप इसको लगा सकते हैं। या फिर आपको गुदागत रोग, एनल फिशर है, तो वहाँ पर भी जनरली डॉक्टर इस क्रीम को प्रिस्क्राइब करते हैं। ये जो क्रीम है इसके जो यूजेस हैं मैंने अभी आपको बता दिए हैं, उसको छोड़ के ये क्रीम बेस की तरह बहुत सारे और आयुर्वेदिक जो ऑइंटमेंट रहते हैं उसमें भी प्रयोग की जाती है। अब मैं बात करने वाला हूँ इस क्रीम को बनाते कैसे हैं। तो इस क्रीम को बनाने की विधि क्या है, देखिए एक केजी जो है शुद्ध गाय का घी लिया जाता है। एक केजी घी का 4 गुना पानी लिया जाता है। तो पानी में अच्छी तरह से इसको फेंटते हैं, जैसे देखो घी निकालते हैं ना, छाछ में से या फिर मक्खन निकालते हैं, वो प्रोसेस पता है आपको। तो उस तरह से इसको चर्न किया जाता है। अच्छे से चर्न करने के बाद क्या करते हैं, पानी जो है उसको बाहर निकाल लेते हैं। पानी को बाहर निकालने के बाद जो घी बच जाता है नीचे, उसमें फिर से नया पानी डाला जाता है, फिर से चर्न किया जाता है, फेंटा जाता है। तो फेंटने के बाद फिर से जो ऊपर का पानी है फिर से निकाल लिया जाता है, फिर से नया पानी ऐड किया जाता है। इसी तरीके से ये प्रोसेस जो है सौ बार चलता है, इसीलिए इसको षटधौत घृत बोला जाता है। अब मैं बात करने वाला हूँ इसको कैसे हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसको देखिए, आप अपनी उंगलियों में थोड़ा सा षटधौत घृत लेकर जहाँ पे आपको घाव हुआ है या फिर जहाँ आपका स्किन प्रॉब्लम्स है वहाँ पे आप अच्छी तरीके से इसको लगा सकते हैं। इस क्रीम को आप दिन में दो से तीन बार प्रयोग कर सकते हैं, सुबह दोपहर शाम तीन बार प्रयोग कर सकते हैं, या फिर आपके डॉक्टर आपको जिस हिसाब से इसको लगाने को बोल रहे हैं उस हिसाब से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करने वाले हैं कि इस क्रीम को किनको नहीं लेना है, कहाँ नहीं लगाना है, मैं बात करने वाला हूँ, और कैसे नहीं लेना है उसके बारे में बात करने वाला हूँ। तो इस क्रीम को देखिए, इंटरनली नहीं लेना है, मतलब मुंह के अंदर लगाना या फिर हम इसको होठों पे अंदर की तरफ कहीं लगा लेते हैं, तो इंटरनली कहीं नहीं लगाना है, बाहर की जो त्वचा रोग है वहीं पे सिर्फ इसको यूज़ करना है। और इस क्रीम को वैसी जगह पे नहीं लगाना है जहाँ पर आपका पस निकल रहा हो या फिर वो घाव जो है पूरा गीला हो, वैसी कंडीशंस में इसको नहीं लगाना है। तो इस क्रीम की जो रेफरेंस है हमारी संहिताओं में मिलता है, जो सुश्रुत संहिता का उत्तर तंत्र है, वहाँ पे थर्टी नाइन्थ जो अध्याय है, 283 जो श्लोका है, वहाँ पे हमको इस घृत षटधौत घृतम के बारे में रेफरेंस वहाँ से मिलता है, कहाँ इसको यूज़ करना था। मतलब हमारे जो आचार्य थे संहिताज में इस क्रीम के बारे में लिख के गए हुए हैं ऑलरेडी। तो ये एक क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है। अब मैं बात करता हूँ जो फेमस ब्रांड्स हैं जो डॉक्टर्स आपको इस क्रीम के लिख के देते हैं जो कि बहुत अच्छे हैं। पहला है कोट्टेकल फार्मेसी का षटधौत घृत, वैद्यरत्नम फार्मेसी का षटधौत घृत आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर ए वी पी फार्मेसी का जो षटधौत घृत है, इनके जो है बेस्ट रिजल्ट्स मिलते हैं। अब मैं बात करने वाला हूँ इसका मूल्य के बारे में, कितने का आपको ये पड़ने वाला है। तो ये आपको सिक्सटी फाइव रुपीज़ पैंसठ रुपये में आपको ये पंद्रह ग्राम का ऑइंटमेंट मिलने वाला है वैद्यरत्नम का षटधौत घृता। और आप अलग-अलग ब्रांड्स के लेते हैं तो प्राइस जो है ज़्यादा या फिर कम हो सकता है। अब मैं बात करूंगा इसकी अवेलेबिलिटी के बारे में कि कहाँ से ये आपको आसानी से मिल जाएगा। अगर आपके पास डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन है तो आपके नज़दीकी आयुर्वेदिक फार्मेसी या फिर आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर या फिर सेंटर से आपको बहुत आसानी से ये क्रीम मिल जाएगा। तो देखिए, आशा करता हूँ इस क्रीम के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी गई है आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी।
जो जैसा मैं हर बार बोलता हूँ, कोई भी मेडिसिन्स आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं लेनी है। मेडिसिन्स हमेशा डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेनी है। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए बनाई गई है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप इसी तरह के मेडिकल वीडियोज़ आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।